चौहत्तर हजार आठ सौ मिनट, एक हजार दो सौ अड़तालीस घंटे, बावन दिन। कहां हैं महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray?
नमस्कार। महाराष्ट्र की राजनीति में बीजेपी प्रदेशाध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल के बयान ने खलबली मचा करके रख दी है। एनसीपी कांग्रेस शिवसेना के महाविकास अघाड़ी गठबंधन में मुख्यमंत्री का चेहरा बदलने को लेकर राजनीति शुरू हो चुकी है, लेकिन विपक्ष के इस बयान पर कई तरह के कयास लगाए जाने लाजमी हैं। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी ने मार्च 2022 तक महाराष्ट्र में सरकार बनाने का दावा ठोक रखा है, तो दूसरी तरफ एनसीपी कांग्रेस शिवसेना के नेताओं में आपसी मनमुटाव किसी से छुपे हुए नहीं है। तीसरा, सहकारिता विभाग में करोड़ों रुपए की हेराफेरी करने के आरोप में पवार परिवार पर जांच की आंच पहुंच रही है, जो एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार को मुश्किल में डाल सकती है। ऐसे में महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री बदलने वाला बयान महाविकास अघाड़ी गठबंधन की तीनों पार्टियों में घमासान मचा चुका है। दरअसल बीजेपी नेताओं द्वारा महाराष्ट्र में सीएम फेस बदलने पर जो बयानबाजी की जा रही है, उसको लेकर राजनीति के ज्ञाताओं ने कई तरह के तथ्य सामने रखे हैं। सबसे महत्वपूर्ण तथ्य के अनुसार आज से तीन महीने पहले महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray ने औरंगाबाद में एक बयान दिया था और इसी बयान को आधार बनाकर अब बीजेपी ने Uddhav Thackeray के गायब होने पर तंज कसने शुरू कर दिए हैं। दरअसल Uddhav Thackeray ने औरंगाबाद में कहा था कि कब कहां कौन साथ आ जाए कहा नहीं जा सकता, पुराने सहयोगी भविष्य में साथ भी आ सकती हैं। औरंगाबाद में Uddhav Thackeray के कार्यक्रम में रेल राज्य मंत्री राव साहब दानवे भी मौजूद थे। शिवसेना प्रमुख Uddhav Thackeray द्वारा अपने पुराने साथी बीजेपी के साथ आने वाली सहानुभूति से एनसीपी कांग्रेस में हड़कंप मचा हुआ है, क्योंकि पिछले बावन दिन से गायब चल रहे Uddhav Thackeray को लेकर अब बीजेपी ने महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री बदलने की सुगबुगाहट को हवा दे दी है। ऐसे में एनसीपी कांग्रेस को Uddhav Thackeray का औरंगाबाद वाला बयान याद आने लगा है और साथ ही शिवसेना की घर वापसी होने के कयास लगाए जाने से महाराष्ट्र की राजनीति में हड़कंप मचा हुआ है। पिछले दिनों अमित शाह ने महाराष्ट्र के दो दिवसीय दौरे के दौरान महाविकास अघाड़ी गठबंधन पर तंज कसते हुए कहा था कि अघाड़ी गैंग के मुखिया Uddhav Thackeray तो गायब हैं। ऐसे में अब महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री बदले जाने की सुगबुगाहट के बाद एनसीपी कांग्रेस में खलबली मची हुई है कि मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray की गैर हाजिरी कहीं बीजेपी शिवसेना के एक साथ आने की रणनीति का हिस्सा तो नहीं है। ऐसी स्थिति में वो कहावत बिल्कुल सटीक बैठती है कि राजनीति में ना कोई किसी का दोस्त होता है और ना ही किसी का स्थायी दुश्मन। ऐसे में बीजेपी शिवसेना के साथ आने से महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री का चेहरा बदला जाना लाजमी है और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेताओं ने सीएम फेस बदलने के मुद्दे को जोर शोर से उछालना भी शुरू कर दिया है। महाराष्ट्र बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने Uddhav Thackeray को कभी उनकी पत्नी रश्मि ठाकरे को सीएम बनाने की सलाह दी है तो कभी उनके बेटे आदित्य ठाकरे को। ऐसे में मुख्यमंत्री का चेहरा बदलने वाली रणनीति ने तूल पकड़ लिया है और एनसीपी कांग्रेस को सत्ता खोने का डर भी सताने लगा है। एक तरफ Uddhav Thackeray द्वारा औरंगाबाद में पुराने साथी एक साथ आने वाले बयान पर घमासान मचा हुआ है, तो दूसरी तरफ महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री बदलने की सुगबुगाहट तेज करना भारतीय जनता पार्टी की उद्धव सरकार में दरार पैदा करने वाली राजनीति का हिस्सा भी बताया जा रहा है, ताकि एनसीपी कांग्रेस शिवसेना में मुख्यमंत्री गद्दी के लिए तकरार बढ़े और आपसी दरार के कारण तीनों पार्टियां महाविकास अघाड़ी गठबंधन को ठुकरा अलग-अलग तीन दिशाओं में रवाना हो जाए। साथ ही मुख्यमंत्री पद को लेकर एनसीपी कांग्रेस शिवसेना पर दबाव की राजनीति करना शुरू कर दे। कुल मिलाकर के भारतीय जनता पार्टी के महाराष्ट्र राजनीति के नेताओं ने बड़ा गेम खेलते हुए महाविकास अघाड़ी गठबंधन में आपसी दरार पैदा करने वाला बयान दे दिया है। सीएम फेस बदलने को लेकर के पिछले दो दिन से लगातार चर्चाएं तेज है। महाराष्ट्र की राजनीति में सीएम फेस को लेकर के भूचाल आया हुआ है कि क्या अब Uddhav Thackeray सीएम गद्दी छोड़ने जा रहे हैं। बीजेपी नेताओं के इस बयान से महाविकास अघाड़ी गठबंधन में तो खलबली मचना तय थी, लेकिन इसके साथ-साथ महाराष्ट्र की राजनीति में नई सरकार बनने की सुगबुगाहट भी तेज हो चुकी है, क्योंकि बीजेपी के नेता और केंद्रीय मंत्री नारायण राणे ने पूर्व में ही मार्च 2022 तक महाराष्ट्र में सरकार बनाने का दावा ठोक रखा है और मार्च 2022 से पहले पहले महाविकास अघाड़ी गठबंधन सरकार गिरने की भविष्यवाणी भी नारायण राणे कर चुके हैं। फिलहाल महाविकास अघाड़ी गठबंधन में क्या Uddhav Thackeray सीएम गद्दी छोड़ेंगे, क्या नया चेहरा उनके परिवार से या फिर एनसीपी कांग्रेस से होगा, इस पर अपने विचार में कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही Video को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली बड़ी अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।